इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं फ्रेंड्स कि आप moto e40 के मोबाइल फ़ोन में आप Do Not Disturb mode को आप कैसे ऑन कर सकते हैं और आप इसे कैसे यूज कर सकते हैं। तो ये जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देख लीजिएगा और, और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए आपको moto E40 mobile phone के सेटिंग में जाना है और सेटिंग में जाकर नीचे आकर आपको यहाँ साउंड पर क्लिक करना है। फिर नीचे आकर आपको यहाँ एक Do Not Disturb का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। तो मैं आपको सबसे पहले ये बता दूं कि आखिर Do Not Disturb का क्या यूज है और इसे क्यों यूज करना चाहिए। तो दोस्तों देखिए, अगर आप ये चाहते हैं कि दोस्तों हम जो है आप अपने फ़ोन में कोई काम कर रहे हों, अगर आप दोस्तों आप चाहते हैं कि हम अपने फ़ोन में जब इंटरनेट यूज कर जब इंटरनेट यूज कर रहे हों और या कोई भी काम कर रहे हों तो उस टाइम ना तो हमें मैसेज आए और ना ही कोई नोटिफिकेशन आए और ना ही कॉल आए, तब दोस्तों आप जो है do not disturb mode setting को यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, इसे यूज करने के लिए आपको जो है Do Not Disturb mode में आ जाना है। अब दोस्तों देखिए, सबसे पहले आपको दोस्तों इसका कुछ सेटिंग करना होगा। सेटिंग करने के लिए देखिए आपको यहाँ एक ऑप्शन मिल जाएगा पीपल का, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। सबसे पहले यहाँ कन्वर्सन का ऑप्शन मिल जाएगा, तो कन्वर्सन पर क्लिक करके आप यहाँ से ये सिलेक्ट कर सकते हैं कि आपके फ़ोन में जो है आ, किसी कन्वर्सन का मैसेज आना चाहिए या नहीं आना चाहिए। यहाँ एक, एक है ऑल कन्वर्सन, तो इसके सामने वाले सेटिंग पर क्लिक करेंगे तो, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें जो है जियो जियो सिम का मैसेज वाला कन्वर्सन दिखाया जा रहा है। तो अगर आप चाहते हैं कि do not disturb mode on रहने पर जियो वाला मैसेज आए तो आप इसको सेलेक्ट रखेंगे। अगर आप चाहते हैं कि नहीं आए तब आप यहाँ नन वाला सेलेक्ट रखेंगे। फिर बैक आते हैं, फिर यहाँ एक ऑप्शन मिलता है कॉल्स का, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। अगर आप ये चाहते हैं कि, कि दोस्तों हमारे फ़ोन में जो जो दोस्तों स्टारेक्ट कॉन्टेक्ट है तो उसका कॉल आए do not disturb mode on होने पर, तो आप यहाँ स्टारेक्ट कॉन्टेक्ट को सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप ये चाहते हैं कि हमारे फ़ोन पर हमारे मोबाइल में जितने कॉन्टेक्ट है उसका कॉल आए do not disturb mode on रहने पर, तो आप यहाँ पर कॉन्टेक्ट को सिलेक्ट कर देंगे सेट। तो दोस्तों जब आप इस ऑप्शन को सिलेक्ट रखेंगे तो आपके मोबाइल फोन में जितने कॉन्टैक्ट होंगे उसका कॉल आएगा do not disturb mode on रहने पर। अगर आप चाहते हैं कि दोस्तों सभी का कॉल आ जाए तो आप एनी वन को सिलेक्ट कर, कर देंगे। और अगर आप चाहते हैं कि, कि दोस्तों किसी का भी कॉल नहीं आ पाए जब हम Do Not Disturb mode में ऑन रहे तब आप यहाँ से नन वाला ऑप्शन देंगे सिलेक्ट कर। तो ये नन वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर देंगे तो जब आपके फ़ोन में do not disturb mode on रहेगा तो किसी का भी कॉल नहीं आएगा। यहाँ एक ऑप्शन मिलता है अलाउ रिपीटेड कॉल का। तो इसमें क्या होता है दोस्तों कि, कि, कि दोस्तों अगर 15 मिनट के अंदर दोस्तों तीन बार अगर लगातार कोई नंबर कॉल करेगा तो आपके फ़ोन पर उस उसका कॉल जो है आ जाएगा। लेकिन कब आएगा? जब आप इस सेटिंग को ऑन रखेंगे तब। अगर आप अगर आप इस सेटिंग को बंद कर देंगे तो दोस्तों कोई तो दोस्तों कोई भी नंबर चाहे 15 मिनट के अंदर कितना ही बार कॉल करे उसका कॉल आपके पास नहीं आ पाएगा। तो अगर आप चाहते हैं कि, कि दोस्तों Do Not Disturb mode में किसी का कॉल नहीं आए तो आप यहाँ नन को सिलेक्ट रखेंगे। फिर चलिए बैक आते हैं। अब यहाँ आपको एक ऑप्शन मिल जाता है मैसेज का, तो मैसेज पर क्लिक करके आप यहाँ से ये सेट कर सकते हैं कि जब आपका phone do not disturb mode में ऑन रहे तो किस किस का मैसेज आना चाहिए।
अगर आप चाहते हैं कि स्टारेड कॉन्टैक्ट का मैसेज आए तो आप यहाँ स्टारेड कॉन्टैक्ट को सिलेक्ट रखेंगे। सिर्फ कॉन्टैक्ट का मैसेज आए तो आप यहाँ कॉन्टैक्ट्स को सिलेक्ट रखेंगे। अगर आप चाहते हैं सभी का मैसेज आए Do Not Disturb mode में तो आप एनी वन को सिलेक्ट रखेंगे। और, और अगर आप चाहते हैं कि किसी का भी मैसेज नहीं आए तो आप यहाँ नन को सिलेक्ट रखेंगे, तो किसी का भी मैसेज नहीं आएगा। तो यहाँ से आपको ये सेटिंग कर देना है। उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा अलार्म एंड अदर इंटरप्शन का, इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से ये सेट कर सकते हैं कि जब आपके फ़ोन में Do Not Disturb mode on रहे तो ये चीज़ें आपके फ़ोन में काम करना चाहिए कि नहीं कि नहीं। अगर आप अगर आप चाहते हैं कि अलार्म साउंड बजे Do Not Disturb mode में तो आप इसे ऑन रखेंगे। अगर आप चाहते हैं नहीं बजे तो आप यहाँ से इसको बंद कर देंगे। आप चाहते हैं मीडिया साउंड काम करे Do Not Disturb में मोड में तो, तो ऑन रखेंगे, नहीं चाहते हैं तो बंद रखेंगे। तो ये सेटिंग आप यहाँ से कर सकते हैं। अगर आप टच चाहते हैं टच साउंड काम करे Do Not Disturb mode में तो ऑन रखेंगे, अगर आप चाहते हैं नहीं काम करेंगे तो बंद रखेंगे। तो ये सेटिंग भी कर देना है। और उसके बाद आपको एक शेड्यूल का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप यहाँ पर क्लिक करके जो है Do Not Disturb mode को आप शेड्यूल भी कर सकते हैं। मतलब दोस्तों कि जो है Do Not Disturb mode एक निश्चित टाइम में आपके फ़ोन में अपने आप ऑन हो जाए और एक निश्चित टाइम में आपके फ़ोन में बंद भी हो जाए। तो आप यहाँ टाइम सेट कर सकते हैं। उसके लिए आप यहाँ स्लीपिंग पर क्लिक करेंगे, मतलब अगर आप सोने के time do not disturb mode को लगाना चाहते हैं तो देखिए आप स्लीपिंग को सिलेक्ट कर देंगे और यहाँ सेटिंग आइकन पर क्लिक करेंगे। और, और दोस्तों देखिए यहाँ आपको ऑप्शन मिल जाएगा दोस्तों स्टार्ट टाइम का, तो स्टार्ट टाइम में डाल देंगे, जिस टाइम आप सोते हैं वो टाइम सेलेक्ट करके ओके पर क्लिक कर देंगे। और जिस टाइम आप चाहते हैं बंद हो जाए Do Not Disturb mode तो इन टाइम पर क्लिक करके आप वो टाइम सेलेक्ट करके ओके पर क्लिक कर देंगे। तो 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 स्टार्ट टाइम में आपका फ़ोन में do not disturb mode on हो जाएगा, इन टाइम में बंद हो जाएगा। तो आप चाहें तो इस तरीके से शेड्यूल करके भी यूज कर सकते हैं। अब दोस्तों देखिए अगर आपको अपने फ़ोन में do not disturb mode on करना है तो आप यहाँ टर्न ऑन ऑन now पर क्लिक कर देंगे तो आपके फ़ोन में do not disturb mode on हो जाएगा। और अगर आपने दोस्तों जो है पीपुल में जाकर कॉल में नन को सिलेक्ट कर रखा है, मैसेज में जाकर नन को सिलेक्ट रखा कर रखा है, तो do not disturb mode on रहने पर ना तो किसी किसी का कॉल आएगा और ना ही किसी का मैसेज आ पाएगा। इस तरीके से आप जो है Do Not Disturb mode को आप अपने moto e40 के मोबाइल में यूज कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आया है वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करिएगा।